नमस्कार सुआगत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी चैनल में दोस्तो पाकिस्टान और ऊश्टेलिया मैच में हुई भाईबानी दुबारा से खेलाजाए गाई मैं जिहां इस वीडियो मैं आप सभी को बताने बाला हूँ कि कैसे पाकिस्टान और ऊश्टेलिया का मैच आज दुबारा आप सभी को देखने को मिलने वाला है दोस्तों ये बहुत बड़ा मैच था और इस बहुत बड़े मैच में बहुत बड़ी बैमानी हुई है और इसी वज़े से आज एक वार फिर से मैच आप सभी को देखने को मिलतकता है तो आप सभी हमारी इस वीड दोस्तों पाकिस्तान की टीम इस पूरे T20 World Cup में जिस तरह की सांदार प्रफॉर्मेंस कर रही थी, ऐसा लग नहीं रहा था कि पाकिस्तान की टीम T20 World Cup से सिरफ एक मैच हारने की वज़े से बाहर हो जाएगी, और ठीक वैसा ही हुआ, और हारी भी तो कैसे कि Ampire ने बैमानी ही करा दी, जिहां आपको बता दे, Ampire ने बेहदी सातिर सरीके से इस मैच में बैमानी कराई, जिसकी वज़े से पाकिस्तानी टीम को T20 World Cup से बाहर होना पड़ा है, और इसी के बाद अब ICC इस पर विचार कर रही है, और किसी विवाक्त ये मैच दुबारा आज कराए जा सकत मैं आपको बता दूँ कि पाकिस्तान की टीम को बहुत बुरी तरह से हार का इसमें बेसक से सामना करना पड़ा है, लेकिन पाकिस्तानी खिलाडियों ने किसी भी तरह से पीठ नहीं दिखाई, वो लगातार इस मैच में लड़ते रहें, जो उचते रहें और पाकिस्तानी गेंज बाज विकट निकालने की कोसित करते रहें, लेकिन सुरुवात में ही बहिमानी हो गई थी, जी हाँ आपको बता दे जिस टाइम पर डैविड वार्नर बैटिंग कर रहे थे, उसी टाइम पर डैविड वार्नर को साइन अफ रीदे ने एक गेंग फेकी थी, जो कि LPW और ये साफ आउट था, लेकिन अमपायर ने आउट नहीं दिया, और इसके बाद इस मैच को लेकर जो वहिमानी हुई, उसके बाद अमपायर पर भी सवालुपने लगए और मैं आपको बता दूँ कि इस मैच को अब दुबारा कराए जाने की दर्सकों की मांग है, फैंस यहाँ पर ICC को इस पर विचार करना होगा और आज पाकिस्तान को एक बार फिर से एक और चांस देना होगा, तुकि पाकिस्तान ने जिस तरह से सांदार परफॉर्मेंस किया था, इसके दम पर पाकिस्तान को एक और मौका मिलना ही शाहिए, मैं आप भोदा दू, IPL को इस ह पाकिस्तानी फेंस डेमांड कररे हैं कि पाकिस्तान के साथ भी कुछ हैसा ही होना चाहिए, मैं अब हो यह तक कि तान से थी इस और उम्मिद करते हैं कि ICC पर जल्द ही विचार करेगी और आज एक बार फिर से पाकिस्तान और उस्टेलिया का मैच कराया जा सकता है तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धनिवाद